असलाम अलेकम दोस्तों आज इस एडियो में मैं आपको एडवांस फिल्टर इस्तमाल करमा सिखाऊंगा एडवांस फिल्टर का असल मकसद है किसी भी टेबल से यूनिक फिल्टर करके आना तो यह स्टार्ट करते हैं एडवांस फिल्टर सबसे पहले डेटा टेप पे हैं, डेटा टेप पहान के बाद यहां साट एट फिल्टर में जाके इद्वांस पे कलिक करें इद्वांस पे कलिक करने के बाद यह चोटी सी विंडो अपिन होगी, यहां पे आपको copy to another location मतलब जो data filter हो किया है किसी और location पे show हो तो आपको यहाँ पर slit करना है उसके बाद less strange less strange मतलब जो आप data filter करना चाह रहा है यहाँ पे मैंने इसको click किया click करने के बाद यह पूरी की पूरी टेबल slit करना है यहाँ पे आपको heading भी slit करनी है ताकि यह पूरी की पूरी टेटा इसी और जगह पे जहाँ पे आप filter करना चाह रहे है महाँ पे पूरी की पूरी टेटा शो हो जाए copy to another location click करने के मैं यह डेटा इस जगह पे चाह रहा हूँ यहाँ पे click करूँगा और मुझे unique records चाहिए तो मैं unique records पे click करूँगा यहाँ पे पूरी के पूरी unique records आगए यह तो थे unique records की filtering मतलब मैं चाहता हूँ कि unique records के साथ साथ क्योई condition भी हो let's suppose यहाँ पे किसी बंदे के एक अजर से उपर जो text कटा हुआ है वो सारी की सारी data लेके आए तो सबसे पहले मैं इसकी heading copy करूँगा यहाँ पे रखिए और मैं चाह रहा हूँ के जो text is एक अजर से उपर है वो सारी की सारी data लेके आए तो greater direction देके एक अजर लेकोंगा तो यह हमारी condition हो गई है फिर से filter पर जाके advance filter पर क्लिक करें यह data पहले से select की हुई है copy to another location करें अब यह crater arrange में आप इसको क्लिक करेंगे जो crater आपने देनी है वो यह देनी है यह select करनी है crater arrange मतलब text is जो हजार से उपर हो वो यहाँ पे show करें उसके बाद copy to मतलब जो यह data filter हो क्या है किसी location पर शोब तो इक क्लिक करके मैं यह select करूँगा कि पूरी की पूरी डेटा यहाँ पर show और unique records पॉके कर दें देखें यहाँ पर जो भी हजार से उपर जिसका text कट आए हो वो सारी की सारी डेटा लेके आए उमीद है आपको यह वीडियो पसंद आए होगी अगर पसंद आए है तो लाइक करें और इस वीडियो को शेयर करें